4, 3, 2, 1, start माननीय सभापती महोदय हमारे दलने असम राज्य की समस्या को जिस रूप में समझा है उसको हमारे माननीय नेता ने इस सदन में अपने कथन में इस पस्ट रूप से कह दिया है मैं पुनह उसी बात को दोहराना नहीं चाहता हूँ मैं इस बात से पूनतह सहमत हूँ कि यह एक गंभीर समस्या है और देश की एकता के लिए और देश की आर्थिक इस्थिती के लिए एक विकट समस्या बनी हुई है कुछ दल इस समस्या को हल करने की बजाए और अधिक बढ़ाना चाहते है इसमें कोडी संदेह नहीं है लेकिन हमारा दल इस बात के खिलाफ है हम सब यह भी जानते हैं कि कुछ विदेशी सक्तियां जिनकी चर्चा इस माननीय सदन में हो चुकी है यह काम कर रही है यह समस्या न केवल असमराज्य में है बलकि देश के कई अन्य प्रदेशों में भी धीरे धीरे पैदा होती जा रही है इन विदेशी सक्तियों को ऐसी इच्छा है कि यह देश अलग-अलग टुकणों में बट जाए और एक शक्तिसाली देश ना बन पाए उपसभापती महोदय इस सम्मंध में हम और हमारी पार्टी पूरी तरह से सरकार के साथ है हम अपने देश की एकता को किसी भी इस्थिती में भै नहीं होने देंगे लेकिन इस सब के बावजूद हमें यह अवश्य विचार करना चाहिए कि केंद्र सरकार में इस संबंध में ऐसे कौन-कौन से कदम उठाए हैं जिनसे असमराज्य की इस समस्या को हल करने में सहायता मिली हो हमारे इस सदन के एक मानमी सदस्य कह रहे थे कि असम की आर्थिक इस्थिती का लाभ उठाकर ये सभी सक्तियां वहाँ पर अपना-अपना काम कर रही है मैं भी इस तथ्य से पूरी तरह से सहमत हूँ लेकिन सरकार का भी तो कुछ दायत्व होता है कि वह इस राज्य की आर्थिक इस्थिती को जितनी जल्दी हो सके सुधारने का प्रयास करे ताकि ये विदेशी शक्तियां वहां की गरीब और कमजोर जनता से अनुचित लाभ ना उठा सके मानिवर काफी समय पहले असम राज्य के मुख्यमंत्री जी ने कहा था कि असम राज्य के जो प्रगती के साधन है वे बहुत बड़े पैमाने पर राज्य के बाहर चले जाते हैं और इस तरफ उन्होंने केंद्र सरकार का ध्यान भी आकरशित किया था लेकिन मुझे बड़े खेद के साथ यह कहना पड़ रहा है कि केंद्र सरकार ने मुख्यमंत्री जी को इस बात की तरफ कोई ध्यान नहीं दिया है